नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। मंदी के इस दौर में कर्ज इतना बढ़ गया कि मैं चुका नहीं पाया। बैंक वालों ने घर नीलाम करने का नोटिस भेज दिया कि या तो सारा कर्ज जमा करवाओ, नहीं तो गिरवी घर की नीलामी के लिए तैयार रहो। मैं दिल दिमाग मन से घायल हो गया। मासूम बच्चों का चेहरा देखकर मेरा कलेजा फट गया। फिर मेरे एक दोस्त ने शनि देव का यह उपाय करने की सलाह दी। मैंने श्रद्धा से यह उपाय चार शनिवार तक किया। शनिदेव और हनुमान जी महाराज की इतनी कृपा हुई कि अचानक ही धन की प्राप्ति हुई, जिसे मैंने सारा कर्ज भी चुका दिया और बचे पैसे अपनी दुकान व्यापार में लगा दिए। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये उपाय करें और karj mukti के रास्ते पर आए और शनिदेव की कृपा से माला माल धनवान बने। किसी भी व्यक्ति के लिए कर्ज बहुत ही बड़ी समस्या होती है। कर्ज में डूबा व्यक्ति हमेशा चिंता में रहता है और मानसिक परेशानियां बनी रहती है। कई बार कर्ज की किस्तें ब्याज चुकाते चुकाते और कर्ज लेना पड़ता है। व्यक्ति सालों तक कर्ज के बोझ तले दबा रहता है। आजकल के महंगाई और भारी मंदी की वजह से कर्ज तो लेना ही पड़ता है। अगर आप कर्ज के बोझ से परेशान, मायूस, बेबस हो गए हो तो आज के वीडियो में हम आपको शास्त्रों से निकाल कर लाए हैं एक ऐसा कर्ज मुक्ति का उपाय, जिसे आप श्रद्धा से प्रयोग करेंगे तो आप निश्चित ही कर्ज जैसी बीमारी से छुटकारा पा सकते हो। इस उपाय का प्रयोग पांच शनिवार तक करते रहें तो आपको इस उपाय से चमत्कार महसूस जरूर होगा। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को चालू करें, जिससे हमारे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहे। ये उपाय शनिवार और अमावस्या के दिन ही आजमाने हैं। उपाय के बारे में किसी से चर्चा ना करें, पूर्ण रूप से गुप्त रखना चाहिए, तभी उपाय और ज़्यादा असरदार, लाभदायक होता है। इस प्रयोग के लिए तीन पान के पत्ते साफ सुथरे, हल्दी पाउडर थोड़ा सा और 125 ग्राम काले तिल और तीन गुड़ की डलियां साफ सुथरी घर में व्यवस्था कर लें। सबसे पहले एक थाली में तीन साफ सुथरी गुड़ की डलियों को पान के तीनों पत्तों पर एक एक करके रख दें। बाद में एक चम्मच हल्दी में कच्चा दूध मिलाकर गाय का एक पेस्ट तैयार कर लें। फिर उस पेस्ट से गुड़ की डलियों पर, तीनों डलियों पर ऋण मुक्तेश्वराय नमः ये मंत्र लिख दें, किसी भी तरीके से लिख दें। बाद में इन तीनों गुड़ की डलियों पर एक चम्मच हल्दी पाउडर बराबर बराबर मात्रा में डाल दें और 125 ग्राम काले तिल को भी तीनों डलियों पर बराबर बराबर मात्रा में ऊपर डाल दें। अब आप तैयार सामग्री को थाली सहित अपने घर के मंदिर के सामने किसी भी आसन पर रखकर पूजा पाठ करें। ध्यान रहे, ये प्रयोग सुबह नित्य क्रिया क्रम से निवृत्त होकर ही करना है।
पूजा करते समय शनिदेव और अपने इष्ट देव से कर्ज मुक्ति, धन वृद्धि, व्यापार वृद्धि की प्रार्थना करें और मन्नत मांगे। अब आप इस सामग्री को पान के पत्ते सहित एक सामग्री को किसी सांड को खिलाएं, दूसरी सामग्री को किसी भी गाय को खिलानी है और तीसरी सामग्री को यानी तीसरी गुड़ के डली पान के पत्ते सहित किसी बड़ के पेड़ में रखनी है। यदि सांड और गाय गली मोहल्ले में मिले तो ठीक है, नहीं तो किसी गौशाला में जाके खिला दें। इस तरीके से ये प्रयोग पांच शनिवार तक करते रहें तो निश्चित ही आपको चमत्कार दिखाई देगा। भगवान लक्ष्मी नारायण और शनिदेव अति प्रसन्न होकर आपको धनवान और कर्ज मुक्त बना देंगे। कमेंट्स बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की।